जाग उठा एक राष्ट्र करने हर चनौती का सामना मात्र भूमी की करने रक्षा उठा एक महा युद्धा ब्रह्मपुत्रसी प्राचीम विरासत का बंशच भारत वर्ष के अमर शूर वीरों में एक दास्तान एक अमर विरासत की असम पूर्वोत्तर का प्रवेश्ट्वार प्राक्रतिक सौंदर्य से भरपूर जहां बसता है ब्रह्मपुत्र का सबसे भव्यरूर रामायन और महाभारत की सचत्र पांडुलिपियां जो सत्रवेश अताद्दी के जूरहाट में पेड़ की छाल पर पाई गए असम के प्राचीन प्राग ज्योतिश पुरा होने का सशक्त प्रमाण है असम कभी महान कामरूप का कर्ण था पांचवेश अताद्दी की ये शिला लेख इस राज्य के अस्तित्व के प्राचीन साक्षों में से एक है निधानपुर और दुबी में मिले तामरपत्र, कामरूप के प्रतश्ठत शासक, राजा भासकर पर्मन की महिमा का बखान करते हैं 1228 शूरवीर राजगुमार सुकुफा ने ब्रह्मपुत्र की घाटियों में प्रवेश किया अहूम वज़ की स्थापना के लिए अहूम के साथ ही शुरुवात हुई एक अनूठी भाशाई और सांस्कृतिक विरासत की जो आज के असम को परिभाशत करती है अहूम अपने पूरे इतिहास के दौरान पश्चमी खतरों से लोहा लेता रहा गौर्वानवत और अपराजित जन्वरी 1662 मीर जुमला ने ब्रह्मपुत्र घाटी पर आक्रमाण कर निचले असम को कबजे में ले लिया तब राज्जी के मंत्रियों ने घिला जहरी घाट में एक समचाउता किया एक काला दिन जो सदा के लिए असम के स्मुरति पठल पर अंक्यत हो गया जिसने 400 साल पुराने राजबंच की जड़े हिला कर रख दी एक अपमान जनक समचाउता अहोम खजाने को कंगाल बनाने के लिए थूपी गई शर्तें लेकिन वो यही नहीं रुके राजा की कलौथी संतान उनकी बेटी को मुगल समराट के हरम में शामिल होना पड़ा एक ऐसा अपमान जिसे स्वर्ग देव सहन ना पाए डवंबर 1663 नए स्वर्गदेव चक्रध्वद सिंगा ने गदी संभाली लक्ष केवल एक मात्र भूमी की आजादी अहोम गौरव की पुना स्थापना लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था कौन करेगा अहोम सेना का नित्रत्व कि अपने गौरव राश्ट्र और स्वर्गदेव के लिए मर मिटने को तैयार एक युद्धा ये किवल लासित ही हो सकते थे स्वर्गदेव का विश्वास और बौर्फुकन की हैंगडन था में लासित ने अब कमान सभाल ली थी सराइगहाट 1671 चार साल की लंबी तैयारियों का निर्णायक शान आ चुका है अपने पौर्फुकन के साथ कंधे से बंधा मिलाकर दोनों किनारों पर सैन्ने बेडों के साथ आने से नावुं की एक दीवार सी बन गई लगादार तोपें दागते हुए डर अब मुगल सेना को जकड़ने लगता है अहूम सेना का साहस शिकर छू लेता है लासित पौर्फुकन, आगे बढ़कर, स्वर्गदेब, राश्ट और लोगों के प्रती अपने करतव्य को पूरा करते हैं मुगलों की हार होती है और अहूम की जीद मात्रगों में अब सुरक्षत है एक अच्यूक रण्वी तिग्य सब के प्रियब बोर्फुकन, जनता के चहेते, कल भी और आज भी ब्रह्मपुत्र के शूरवीर लासित बोर्फुकन प्रियब बोर्फुकन